हेलो फ्रेंट्स मैं अंजली एक नया वीडियो लेकर आई हूँ आज हम बात करेंगे उन दोनों कैरेक्टर्स के बारे में जिनकी लव स्टोरी में हम सभी को बहुत जादा इंटरेस्ट था वो है नेविल और लूना जब मैंने लूना वाला वीडियो डाला था तो मैंने अंत में बताया था कि लूना की शादी रॉल्स स्केमेंडर से होती है यानि की निउट स्केमेंडर के पोते से इस पर कई लोगों ने सवाल किया कि लूना और नेविल तो एक दूसरे को प्यार करते थे तो फिर उनकी शादी क्यों नहीं हुई या तक कि मुझे कई लोगों ने कहा एक्चुली कई नहीं बहुत जादा लोगों ने कहा कि आप गलत बता रहे हो और लूना और नेविल की शादी होती है दोस्तों मैं यह यह कहना चाहूंगी कि मैं वीडियो बिनाने से पहले काफी रिसर्च करती हूं और फिर उसे वीडियो में डालती हूं हाँ कभी कबार एक दूम इस्टेक हो जाती है पर मैं कोशिश करती हूं कि सारी इंफॉर्मेशन सही रहे उन्हीं में से एक फैक्ट है लूना और नेविल का रिलेशन्शिप दोस्तों अगर हम अब तक की इंफॉर्मेशन पर ध्यान दें और सभी फैक्ट को एक साथ रख कर देखे तो हमें पता है अब तक की बहुत सी चीजों को मूवी में अलग दिखाया गया है और बुक में वो अलग है कई कैरेक्टर्स तो मूवी में हैं ही नहीं कुछ का बस दिक्र भर है और मूवी को इंटरस्टिंग बनाने के लिए ओरिजिनल स्टोरी में बहुत से चेंजिस कर दिये गए हैं उनमें से ही एक स्टोरी है लूना और नेविल की मूवी के एंड में दिखाया गया है कि नेविल को लूना पसंद है और वो कहता है कि वो उसका दिवाना है वहाँ ही लूना भी शायद नेविल को पसंद करती है पर इस से आगे मूवी में भी कोई बात नहीं दिखाये गई है अगर हम बुक को कंसिडर करें तो लूना और नेविल के बीच में कोई प्यारवारा रिरेशन नहीं दिखाया गया वो सिर्फ एक अच्छे दोस्त होते है जैसे कि हमाईनी और हैरी या लूना और हैरी या नेविल और हमाईनी लूना नेविल को सिर्फ दोस्त मानती थी जैसे कि वो रॉन, हमाईनी और जिनी को मानती थी इसलिए उसने अपने रूम के छट पर उनकी तस्वीर लगाई थी और सुनहरे अक्षरों में चेंज जैसे दोस्त दोस्त लिख रखा था जब जेके रोलिंग और खुद लूना का केरेक्टर प्ले करने वाली एक्ट्रेस इवाना लिंच से ये सवाल किया गया तो दोनों नहीं एक ही जवाब दिया कि मूवी को इंट्रस्टिंग बनाने के लिए ये दिखाया है कि नेविल को लूना के लिए फीलिंग्स थी पर अगर हम दोनों ही केरेक्टर को ध्यान से देखें तो उनमें कुछ भी सिमिलारिटीज नहीं थी नूना एक खुले दिमाग वाली नई और अन्बिलेविबल चीजों को एकसेप्ट करने वाली दुनिया गूम गूम कर नए जीव और प्राणियों को देखने उनकी खोज करने वाली एक इंटेलिजन्ट लड़की थी इसलिए वो चील घात में भी थी बलकि नेविल इसका बिलकुल अलग करेक्टर था बचपन में वो बुलकरपन वाला और एक लो सेल्फ कॉन्फिडेंस वाला लड़का था जब दीरे-दीरे उसे कॉन्फिडेंस आया और वो फाइनली सबका मुकाबला करने लायक हो गया तो उसकी सबसे अच्छे दोस्ती भी हो गई पर वो घर में रहने वाला और पढ़ाई से प्यार करने वाला इंसान था उसे सबसे ज़ादा कॉन्फिडेंस जड़ी बुटी विग्यान में आता था वो बहादूर था इसलिए वो गरुरद्वार में था पर वो हर उस चीज़ पर बिलीव करने वाला लड़का नहीं था जिस पर बाकी लोग बिलीव नहीं करते थे वो जाता इमेजिनेशन वाला या जानवरों से प्यार करने वाला इंसान भी नहीं था कोई दो लोग एक दूसरे से जितने अलग हो सकते थे नेविल और लूना वैसे ही लोग थे लिंच ने अपने इंटर्वियू में कहा था नेविल का जो करेक्टर है वो काफे कुछ अस्टे एट होम डैड वाला टाइप का करेक्टर है मतलब कि एक होम बोई जैसा लड़का जिसके सबसे बड़ी इच्छा यहीं हो सकती थी कि वो पेड़ पौदों के बारे में जादा से जादा जानकरी रखे उसकी एक प्यारी सी बीवी हो जो उसके लिए खाना बनाए और लूना ऐसी बिल्कुल भी नहीं थी लूना बच्पन से ही खोजबीन करने वाली अपने पिता जैनोफीलियस लवट के साथ क्रमपल हॉन स्नोरकेक जैसे जानवर की खोज़ करने वाली और ब्रहमित करने वाले प्लम पर विश्वास करने वाली लड़की थी वो घर पर रह कर खाना बनाने वाली टाइप की बिल्कुल भी नहीं थी इसलिए दोनों शादी कर लेते इस बात की लगबख नामुम्किन से संभावना थी इसलिए बात की लाइफ में बिलकर देश-विदेश घूम कर जानवरों पर अध्यान करते थे नए जानवर खोशते थे और हर नए चालेंजिस को एकसेप्ट करते थे बलकि नेविल की शादी हैनना अबॉट से होती है हैनना बाद में रिष्टी कड़ाई की मालकिन बन जाती है साथ ही वो मैडम पॉंफरी के रिटायर होने के बाद उनकी जगा हॉगवर्स की मैटरन बन जाती है और नेविल हॉगवर्स में ही जड़ी बुटी विग्यान का प्रोफसर बन जाता है और दोनों अराम से साथ रहते हैं और जिन्दगी बिताते हैं ये बिल्कुल सही भी लगता है हाँ ये बात अलग है कि जब मैंने भी मूवी देखी थी तो मुझे भी या आइडिया बहुत अच्छा लगा था कि नेविल और लुना की सेटिंग हो गई जो साथ में अच्छे भी लग रहे थे क्योंकि शायद वो दोनों ही ऐसे इंसान थे जो साधरन से थोड़े अलग थे और एक दूसरी की इसी बात को पसंद भी करते थे पर वो सिर्फ बच्पन की प्यार जैसी चीज थी जैसी की हैरी और चो की या रॉन और लेवेंडर ब्राउन की हर रिलेशन का एंड शादी ही हो जरूरी नहीं इंसान जैसे जैसे बड़ा होता है उसे अपनी पसंद और प्रायरिटीज पता चलने लगती है और वैसे ही हुआ नेविल और लूना के साथ तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसे लगा कमेंट बॉक्स में बताएं वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूले मैं जल्दी ही नए वीडियो के साथ फिर आउंगी तब तक के लिए बाई बाई